नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम generalscience का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक आज के वीडियो में कवर करेंगे। यह टॉपिक है मानव रोग का। मानव रोग का जो टॉपिक है दोस्तों, इस टॉपिक से प्रतिवर्ष जितने भी गवर्नमेंट के एग्जाम्स होते हैं उस एग्जाम में लगभग दो से लेके तीन प्रश्न होते हैं जो मानव रोग के टॉपिक से जुड़े हुए होते हैं। तो इस प्रकार से यह जो मानव रोग का टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यह जो मानव रोग का टॉपिक है टोटल दो भाग में आप तक पहुंचाया जाएगा। आज के भाग एक में हम उन सभी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को और उन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को कवर करेंगे जो कि मानव रोग से बन सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप जानिए कि मानव रोग होता क्या है। तो शरीर में होने वाली अनेक प्रकार की अनियमितताओं को ही रोग या बीमारी कहा जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा। ऐसे पदार्थ या सूक्ष्म जीव जो शरीर में रोग उत्पन्न करते हैं उनको हम रोग कारक या पैथोजन के नाम से जानते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। ऐसे पदार्थ या सूक्ष्म जीव जो हमारे शरीर में रोग उत्पन्न करते हैं उनको हम रोग कारक या पैथोजन के नाम से जानते हैं। रोग के उपचार के लिए दवाओं का जो पहली बार प्रयोग है हिप्पोक्रेट्स ने किया था। किसने किया था? तो रोग के उपचार के लिए पहली बार जो दवाओं का प्रयोग है वह किया गया था हिप्पोक्रेट्स के द्वारा। इसी कारण से हिप्पोक्रेट्स को औषधि विज्ञान का पिता कहा जाता है। ये कॉन्सेप्ट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रोग के उपचार के लिए जो दवाओं का पहली बार उपयोग है, सर्वप्रथम प्रयोग है, वह किया गया था हिप्पोक्रेट्स के द्वारा। इसी कारण से हिप्पोक्रेट्स को औषधि विज्ञान का पिता कहा जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद एक होता है रोग कीटाणु का सिद्धांत। तो रोग का कीटाणु सिद्धांत क्या होता है? जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज जिसको इंग्लिश में कहते हैं। रोग अनेक सूक्ष्म जीवों तथा हानिकारक पदार्थों से उत्पन्न होते हैं। आपको पता होगा जितने भी रोग होते हैं वे अनेक प्रकार के सूक्ष्म जीवों और हानिकारक पदार्थों से उत्पन्न होते हैं। रॉबर्ट कोच नामक एक व्यक्ति थे, इन्होंने प्रमाणित किया कि पशुओं में होने वाला जो एंथ्रेक्स रोग है उसका कारण सूक्ष्म जीव सूक्ष्मजीवी जीवाणु हैं। तो इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। रॉबर्ट कोच नामक एक व्यक्ति थे, इन्होंने पहली बार प्रमाणित किया कि पशुओं में जो एंथ्रेक्स नामक रोग होता है उसका कारण है सूक्ष्मजीवी जीवाणु। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा इस जीवाणु को एंथ्रेक्स कहा गया। क्या कहा गया? तो इस जीवाणु को एंथ्रेक्स नाम दिया गया। तथा रॉबर्ट कोच का यह जो सिद्धांत है रोग का कीटाणु सिद्धांत कहलाता है, जिसे आप याद रखिएगा। जो रॉबर्ट कोच थे उन्होंने बताया था कि पशुओं में जो एंथ्रेक्स नामक रोग होता है उस रोग का कारण होता है सूक्ष्मजीवी जीवाणु, तथा इस सूक्ष्मजीवी जीवाणु को एंथ्रेक्स नाम दिया गया। तथा रॉबर्ट कोच का यह जो प्रसिद्ध सिद्धांत था इसी को रोग का कीटाणु सिद्धांत भी कहा जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद जो मानव रोग होते हैं इनको दो भागों में विभाजित किया जाता है। तो आइए ये दो भाग कौन-कौन से उसको हम कवर कर लेते हैं। सबसे पहला भाग होता है मानव रोग का जन्मजात रोग हो जाता है, जन्मजात रोग, और दूसरा हो जाएगा आपका उपार्जित रोग। तो ये दो रोग होते हैं मानव रोग के, इस इन्हीं को हम वन बाय वन करके कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जन्मजात रोग होता क्या है। तो यह जो रोग होता है गर्भावस्था में, यानी कि माँ के पेट में या जन्म के समय, जैसे ही आप जन्म होता है बच्चे का, उसके जन्म के समय ही किसी भी बच्चे में या जीव में उसके शरीर में विद्यमान रहता है यह रोग, यानी गर्भावस्था के समय में या जन्म के ठीक बाद ही जीवों के शरीर में रोग विद्यमान हो जाता है, उस रोग को हम जन्मजात रोग कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। इस रोग के अनेक कारण होते हैं, जैसे गर्भावस्था में चोट या भ्रूण के गुणसूत्रों में असामान्यता। कभी-कभी आप देखते हैं किसी जीव का गुणसूत्र एक बढ़ जाता है या एक घट घट जाता है, तो इसी कारण से किसी जीव के में गुणसूत्रों की संख्या बढ़ने पर या घटने पर उसके शरीर में अनेक प्रकार के विकार उत्पन्न हो जाते हैं। तो यह किसका कारण होता है, इसको हम जन्मजात रोग कहते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा हीमोफीलिया जैसे हो गया, हृदय के विकार हो गए, वर्णांधता हो गया यानी कलर ब्लाइंडनेस हो गया आदि, ये सभी जन्मजात रोग के उदाहरण हैं। तो ये उदाहरण आप याद रखिए कि डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जो हीमोफीलिया है वह किस प्रकार के रोग का उदाहरण है, तो आपको पता होना चाहिए कि हीमोफीलिया जो है यह जन्मजात रोग का उदाहरण है। हृदय के विकार जो है जन्मजात रोग का उदाहरण है। उसके बाद कलर ब्लाइंडनेस यानी कि वर्णांधता जो होती है वह भी जन्मजात रोग का उदाहरण है, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद हम बात करेंगे उपार्जित रोग के बारे में, यानी कि एक्वायर्ड डिजीज क्या होती है। एक्वायर्ड डिजीज क्या होती है, तो ये जो रोग होता है जन्म के बाद या जीवन काल के दौरान शरीर में उत्पन्न होता है, यानी जन्म के बाद या जीवन काल के दौरान जो शरीर में रोग उत्पन्न होते हैं उनको हम उपार्जित रोग कहते हैं। ये जो उपार्जित रोग होते हैं दो प्रकार के होते हैं, संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग। उपार्जित रोग कितने प्रकार के होते हैं, तो आप याद रखिएगा जो उपार्जित रोग होते हैं वे दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से, संक्रामक रोग और असंक्रामक रोग। तो आज के वीडियो में हम पूरे डिटेल के साथ बात करेंगे पार्ट वन जो हमारा है संक्रामक रोग के बारे में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ, इसका आप नोट्स बनाते चलिएगा क्योंकि इस एग्जाम से लगभग दो से लेकर तीन प्रश्न प्रति वर्ष पूछे ही जाते हैं इस टॉपिक से, प्रति जितने भी एग्जाम होते हैं।
सभी प्रकार के एग्जामों में इस टॉपिक से प्रतिवर्ष दो से तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं संक्रामक रोग के बारे में। तो संक्रामक रोग होते क्या हैं? तो ऐसे रोग जीवों में एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलते हैं। तो संक्रामक रोग क्या होते हैं? ऐसे रोग जो जीवों में एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलते हैं, उन रोग को हम संक्रामक रोग कहते हैं। ये रोग हानिकारक सूक्ष्म जीवों जैसे जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ, कवक आदि से फैलते हैं। तो जो संक्रामक रोग होते हैं ये जीवों में एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलते हैं। इस रोग के बहुत सारे कारण हैं, जैसे सूक्ष्मजीव जो होते हैं, जीवाणु हो गए, विषाणु हो गए, प्रोटोजोआ हो गए, कवक हो गए, ये सभी संक्रामक रोग के कारण होते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। तो जीवाणु के कारण जो संक्रामक रोग फैलता है, जीवाणु से होने वाले कौन-कौन से संक्रामक रोग है ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ से भी डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जीवाणु से कौन-कौन से संक्रामक रोग फैलते हैं, यानी कि जीवाणु को हम इंग्लिश में कहते हैं बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया से कौन-कौन से रोग फैलते हैं? टिटनेस हो गया, सिफिलिस हो गया, हैजा हो गया, डिप्थीरिया हो गया, काली खांसी, प्लेग, निमोनिया, कालरा, गोनोरिया, क्षय रोग को हम टीबी कहते हैं, टाइफाइड और कोढ़ यानी लेप्रोसी, ये सभी जो रोग हैं ये बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु से फैलते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। उसके बाद विषाणु जनित रोग कौन-कौन से होते हैं, वायरस से कौन-कौन से रोग फैलते हैं? तो रेबीज, कुत्ते के काटने से जो रोग होता है उसको हम रेबी कह-, रेबीज कहते हैं। रेबीज का अन्य नाम है हाइड्रोफोबिया, इसे भी आप याद रखिएगा। उसके बाद दाद हो गया, चेचक हो गया, छोटी माता, ट्रेकोमा, खसरा, polio, hepatitis, AIDS, Ebola, encephalitis, chikungunya, dengue, rubella और गलसुआ, ये सभी इंपॉर्टेंट रोग हैं जो विषाणु यानी कि वायरस से फैलते हैं, जिन्हें भी आप जरूर अपने दिमाग में रखिएगा। इसके बाद प्रोटोजोआ से कौन-कौन से रोग फैलते हैं? तो प्रोटोजोआ जनित रोग कौन-कौन से होते हैं? तो मलेरिया हो गया आपका, पेचिस हो गया, पायरिया हो गया, कालाजार हो गया और निद्रा रोग जो होता है ये सभी किससे फैलता है? तो प्रोटोजोआ से फैलता है। तो इसे आप याद रखिएगा, प्रोटोजोआ से मलेरिया फैलता है, पेचिस फैलता है, पायरिया फैलता है, कालाजार फैलता है और निद्रा फैलता है। वहीं अगर हम वार्म जनित यानी कृमि जन जनित रोग की अगर हम बात करें तो फाइलेरिया हो गया, टीनिएसिस हो गया और एस्केरिएसिस हो गया, ये सभी जो रोग हैं ये कृमिजन्य जनित रोग होते हैं। दोस्तों ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जीवाणु से कौन-कौन से रोग फैलते हैं ये लगातार एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप एग्जाम दिए होंगे गवर्नमेंट का एग्जाम तो आपको पता होगा कि इस प्रकार के प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से रोग होते हैं जो जीवाणु से फैलते हैं या कौन-कौन से रोग होते हैं या विषाणु से फैलते हैं या किस प्रकार के रोग प्रोटोजोआ से फैलते हैं। तो इसे आप जरूर दिमाग में रखिएगा, यहाँ से लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके बाद अगर हम एड्स रोग की बात करें एड्स रोग भी एक संक्रामक रोग है। अगर हम एड्स की बात करें तो एड्स जो है किससे फैलता है? तो यह विषाणु से फैलता है तथा यह रोग एच आई वी जो वायरस होता है, विषाणु होता है, उसके कारण फैलता है। एच आई वी का मतलब क्या होता है? ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, इसी के कारण जो है आपका एच आई वी रोग होता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। मतलब सॉरी, एड्स का कारण क्या होता है? एड्स के कारण होता है एच आई वी वायरस, यानी कि ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस के कारण ही एड्स रोग होता है। इसे आप याद रखिएगा। एड्स का पूरा नाम क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इसके बाद इस रोग में, एड्स रोग में रोगी की प्रतिरोधक क्षमता धीरे-धीरे कम होने लगती है तथा एच I we की जांच के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। इसे आप याद रखिएगा, एच I we की जांच के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। उसके बाद मलेरिया रोग की अगर हम बात करें तो यह जो मलेरिया रोग है यह प्रोटोजोआ के कारण फैलता है। मैंने आपको बताया था यह जो मलेरिया रोग है यह प्रोटोजोआ के कारण फैलता है तथा यह रोग प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ है। क्या है? <clears throat> इस रोग का कारण क्या होता है मलेरिया का? <coughs> तो इस रोग का कारण होता है प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ। ये आप याद रखिएगा, प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ के कारण ही मलेरिया रोग फैलता है तथा इस प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ का वाहक कौन माना जाता है? तो मादा एनाफिलीज मच्छर। ये भी इंपॉर्टेंट है, मादा एनाफिलीज मच्छर के कारण ही जो है मलेरिया रोग फैलता है। तथा यह जो जानकारी है सर डोनाल्ड रॉस ने दी थी। क्या दी थी कि स, जो सर डोनाल्ड रा, सर रोलांड रास थे, इन्होंने यह जानकारी दी थी कि मलेरिया रोग का कारण क्या होता है? प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ तथा इसका वाहक होता है मादा एनाफिलीज मच्छर। तथा इसी जानकारी के कारण सर रोलांड रास को ही 1902 में चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इनको सर रोलांड रास को 1902 में चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्यों दिया गया था? तो इन्होंने बताया था कि मलेरिया का कारण होता है प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ तथा इस प्रोटोजोआ का वाहक होता है मादा एनाफिलीज मच्छर। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मलेरिया में जो ये प्रोटोजोआ होते हैं मानव शरीर में लीवर और प्लीहा को प्रभावित करते हैं। जब मलेरिया नामक रोग हो जाता है तो मलेरिया रोग रोग के जो वाहक होते हैं प्रोटोजोआ, ये जो प्रोटोजोआ होते हैं ये मानव शरीर में लीवर को और प्लीहा को प्रभावित करते हैं तथा इस रोग में जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, यानी हमारी जो लाल रक्त कणिकाएँ होती हैं, वे तेजी से नष्ट होने लगती है मलेरिया नामक रोग में। तो इसे आप याद रखिएगा। वहीं अगर हम डेंगू की बात करें तो डेंगू भी एक विषाणु वाला रोग है, यह भी वायरस के कारण फैलता है डेंगू। तथा इस डेंगू नामक वायरस, मतलब यह डेंगू जो है डेंगू नामक वायरस से फैलने वाली बीमारी है तथा इसका वाहक मादा एडीज इजिप्टी मच्छर होता है। क्या होता है? डेंगू का वाहक कौन होता है? तो मादा एडीज इजिप्टी मच्छर होता है।
इसके बाद इस रोग में, डेंगू रोग में जो है रोगी के शरीर में प्लेटलेट्स की कमी होने लगती है। प्लेटलेट्स की जो कमी होती है वह डेंगू नामक बीमारी में होने लगती है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। वहीं अगर हम येलो फीवर यानी पीत ज्वर की बात करें तो यह भी एक वायरस जनित बीमारी है तथा इसका भी वाहक एडिज इजिप्टी मच्छर होता है। तो पीत ज्वर जो होता है, जो येलो फीवर होता है, इस यह भी वायरस वाली बीमारी होती है तथा इसका भी वाहक एडिज इजिप्टी मच्छर होता है, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद जापानी इंसेफ्लाइटिस के बारे में अगर हम बात करें तो यह जो जापानी इंसेफ्लाइटिस है यह भी एक विषाणु वाला रोग है। क्या है? तो यह भी एक वायरस से फैलता है तथा इस रोग का सर्वप्रथम उद्गम जापान में हुआ था। कहाँ हुआ था? जापानी इंसेफ्लाइटिस रोग का जो उद्गम है यह पहली बार जापान में हुआ था। इसी कारण से इस रोग को हम जापानी इंसेफ्लाइटिस कहते हैं। यह जो रोग है क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छरों द्वारा फैलता है। किसके कारण? तो क्यूलेक्स प्रजाति के जो मच्छर होते हैं उन्हीं के कारण जापानी इंसेफ्लाइटिस नामक रोग फैलता है। यह रोग जो है सुअरों के माध्यम से भी फैलता है, इसे भी आप याद रखिएगा। जो जापानी इंसेफ्लाइटिस नामक रोग है यह रोग सुअरों के माध्यम से भी फैलता है। इसके बाद धान के खेत जो होते हैं क्यूलेक्स मच्छरों के पनपने के उपयुक्त स्थान माने जाते हैं, जिसे भी आप याद रखिएगा। क्यूलेक्स नामक मच्छर जो होते हैं उनके पनपने के उपयुक्त स्थानों में से एक है धान का खेत, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद स्वाइन फ्लू की अगर हम बात करें तो यह भी वायरस से फैलता है, यानी कि विषाणु जनित रोग है तथा इस रोग को फैलने वाला वायरस है इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन। आप इसे याद रखिएगा, इन्फ्लुएंजा एच वन एन वन जो होता है इसके कारण स्वाइन फ्लू नामक बीमारी होती है तथा इसके इलाज के लिए ओसेल्टामिविर नामक औषधि दी जाती है, जिसे आप याद रखिएगा। स्वाइन फ्लू के इलाज के लिए ओसेल्टामिविर नामक औषधि का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने जितने भी संक्रामक रोग थे उनको हमने कवर कर लिया है तथा कल के टॉपिक में, कल जो हमारा सेकेंड पार्ट होगा उसमें हम कवर करेंगे असंक्रामक रोगों को। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से आप देखिएगा, यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.